नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak, मैं हूं रजत देवगन। लगातार तीसरे ट्रेडिंग सेशन में इंडियन मार्केट में बढ़त देखने को मिली और कमाल की तेजी देखने को मिल रही है दिवाली से पहले। जितना हड़कंप मचा हुआ था, 18,800 के दर्शन हो गए थे, लेकिन निचले स्तरों से जो पलटे हैं और ये तीन ट्रेडिंग सेशंस बहुत ही महत्वपूर्ण रहे हैं मार्केट के लिए। आज के सत्र में 19,345 के लेवल पे ओपन हो गए, थोड़ा डिप आया, 19,309 के लेवल पे गए थे, लेकिन उसके बाद ट्रेडर्स ने लपक लिया क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय संकेत इतने जबरदस्त थे। एक तो अमेरिकन मार्केट्स की क्लोजिंग बहुत ही जबरदस्त तरीके से हुई थी, ऊपर से कॉस्पी जो कि दक्षिण कोरिया का इंडेक्स है वो आज के सत्र में धुआंधार चाल दिखा रहा था। एशिया बाजारों का स्ट्रक्चर ही मजबूत था। अच्छा, दक्षिण कोरिया में हुआ है ये कि शॉर्ट सेलिंग को वहां के रेगुलेटर ने बैन कर दिया है। दक्षिण कोरिया के इंडाइसेस में विदेशी निवेशक या फिर इंस्टीट्यूशंस या फिर रिटेल कैटेगरी के इन्वेस्टर्स शॉर्ट सेलिंग नहीं कर सकते हैं, लार्ज कैप स्टॉक्स में स्पेशली। उसका इंपैक्ट आज ये हुआ कि कॉस्पी साढ़े पांच परसेंट से ज्यादा की चाल पकड़ गया और एशियाई बाजारों में भी तेजी देखने को मिल रही थी। हमारे बाजार कैसे पीछे रहते, हमको तो वैसे ही दिवाली सेलिब्रेट करनी है। आज के सत्र में जो तेजी पकड़ी, दिन का हाई लगा दिया 19,423 का लेवल, 19,411 के लेवल पे क्लोजिंग होती हुई नजर आई है। बहुत ही मजबूती 181 पॉइंट्स की पकड़ता हुआ नजर आया निफ्टी। निफ्टी बैंक 43,619 के लेवल पे बंद हुआ है 301 पॉइंट्स की शानदार तेजी के साथ, और सेंसेक्स 64,958 के लेवल पे बंद हुआ पांच सौ चौरानवे अंकों के गेंस के साथ। एडवांस डिक्लाइंस 45 शेयर्स निफ्टी के हरे निशान में क्लोज करके गए हैं। जो चढ़ा उसमें था डिविस लैब्स 5% से ज्यादा की तेजी। इसके अलावा आयशर मोटर्स और हीरो मोटोकॉर्प जोरदार तेजी में। आयशर मोटर्स कंसेक्यूटिव सेशंस में चढ़ा है और आज के सत्र में भी ढाई ढाई परसेंट के मूव्स इन दोनों स्टॉक्स में देखने को मिले। एक्सिस बैंक पे ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स बहुत बुलिश हो गए हैं पोस्ट रिजल्ट्स, आज भी 2% की तेजी देखने को मिली और एल एंड टी भी 2% चढ़ता हुआ नजर आया। निफ्टी लूजर्स में एक तो क्वांटिटी कम है स्टॉक्स की, जो गिरे हुए मात्र हैं 5, और उसमें परसेंटेज के लिहाज से भी बहुत ही कम डेंट देखने को मिला है। एसबीआई के नतीजे अच्छे थे लेकिन आज प्रॉफिट बुकिंग का दिन था, हल्का हो गया ये स्टॉक, 0.7% नीचे आया। H U L, Cipla, Tata Motors, Titan में हल्का दबाव देखने को मिला। एफएनओ गेनर्स में रिजल्ट्स इंपैक्ट था। आरती इंडस्ट्रीज ने सीक्वेंशियल बेसिस पे रिजल्ट्स बहुत स्ट्रॉन्ग दे दिए। आज के सत्र में लगभग पौने ग्यारह परसेंट का उछाल इस स्टॉक में देखने को मिला। निचले स्तरों से लपक लिया ट्रेडर्स ने आज जैसी बाजार खुला ये स्टॉक। जेके सीमेंट में भी नतीजों का इंपैक्ट था, साढ़े आठ परसेंट ऊपर आ गया। मेट्रोपोलिस नतीजों का इंपैक्ट पौने सात परसेंट चढ़ गया। दीपक नाइट्राइट और डिविस लैब्स भी साढ़े चार परसेंट से पौने छह परसेंट की तेजी में थे। एफएनओ लूजर्स में बैंक ऑफ बड़ौदा रिजल्ट्स का इंपैक्ट था। एनआईएम्स को लेकर थोड़े कंसर्न हो गए आज इन्वेस्टर्स और उसका इंपैक्ट पड़ गया, 4% नीचे आ गया। जी एंटरटेनमेंट ढाई परसेंट टूट गया। इंडस टावर्स, यूबीएल, वोडा आइडिया डेढ़ परसेंट से दो परसेंट के आसपास का डेंट पड़ गया। मिड कैप गेनर्स में बहुत सारे स्टॉक्स हैं आज, लेकिन जो सबसे ऊपर थे उसमें था बजाज हिंदुस्तान, आज के सत्र में लगभग 16% चढ़ा। आइनॉक्स विंड 11% चढ़ गया। जेपी पावर ये 8% के क्लोजिंग बेसिस पे रिटर्न देके गया है, लेकिन इंट्राडे में बहुत ही गजब की चाल दिखाई थी और पिछले कुछ दिनों में बहुत एक्टिव है ये stock. Ujjivan small finance bank 8% चढ़ा है। अंबर आज के सत्र में 8% चढ़ गया। एचसीसी कमाल का स्ट्रक्चर है, 7.5%। देखना होगा कल ये स्टॉक कैसा प्रदर्शन करता है, आज तो 7.5% तेज हुआ। टीसीआई एक और स्टॉक जहां पर सवा सात परसेंट से ज्यादा की तेजी बनती हुई नजर आई। लूजर्स में जेपी एसोसिएट्स दस परसेंट नीचे आया। एंजल वन पिछले कुछ दिनों में ताबड़तोड़ चला है, एक तरफा चाल देखने को मिली, लेकिन आज के सत्र में लगभग सात परसेंट टूट गया। पॉलीमेडिक्योर छह परसेंट ज्यादा टूटा है। नवनीत एजुकेशन, गति शिपिंग कॉर्पोरेशन और जेएम फाइनेंशियल जैसे स्टॉक्स में आज सवा चार परसेंट से छह परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली। सेक्टर स्पेसिफिक आज चौके छक्के मारने के मूड में था बाजार, तो डिफेंसिव मूड में तो था नहीं। आज फाइनेंशियल्स और निजी क्षेत्र के बैंक्स में जोरदार तेजी बनती हुई नजर आई। फाइनेंशियल्स में आईईएक्स चढ़ गया, एक्सिस बैंक में आज के सत्र में रिटर्न शानदार थे। बजाज फाइनेंस और बजाज फिनसर्व दोनों ही स्टॉक्स डेढ़ परसेंट से दो परसेंट उछल गए और Chola finance, ICICI bank, SBI card जैसे स्टॉक्स तेज थे। जैसे मैंने कहा कि निजी क्षेत्र के बैंक्स कंपैरेटिवली पीएसयू बैंक्स के मुकाबले अच्छी तेजी पकड़े हुए थे। उसमें प्राइवेट बैंक्स में एक्सिस बैंक लीड कर रहा था दो परसेंट ऊपर, आईसीआईसीआई बैंक डेढ़ परसेंट चढ़ गया, IndusInd bank, Federal bank, RBL bank और एचडीएफसी बैंक में भी आधे फीसदी से लेकर सवा एक परसेंट के आसपास के गेंस मिले। मेटल्स आज जब बाजार शुरू हुआ था तो शुरुआती गेंस मेटल्स में मिल रहे थे। अल्टीमेटली जेएसपीएल साढ़े चार परसेंट चढ़ा है, एपीएल अपोलो तीन परसेंट से ज्यादा चढ़ गया, steel authority, Nalco, Tata steel, Hind copper, Hindalco जैसे जो स्ट्रक्चर्स हैं वहां पर पौने दो परसेंट से करीब करीब पौने तीन परसेंट के आसपास के गेंस मिलते हुए नजर आए। रियल एस्टेट तो वैसी प्रेफर्ड सेक्टर है इस समय मार्केट का, सबसे strongest of the strongest buying इस समय देखने को मिल रही है। प्रेस्टीज ढाई परसेंट ऊपर, ब्रिगेड ढाई परसेंट चढ़ गया, शोभा ढाई percent, Godrej properties, Phoenix limited और लोधा जैसे स्टॉक्स में आज के सत्र में दमदार एक्शन बनता हुआ नजर आया। हेल्थ केयर स्टॉक्स में मेट्रोपोलिस नतीजों का इंपैक्ट साढ़े छह परसेंट ऊपर आया, Divi's labs, Max health, Syngene, Auro pharma, Laurus labs, Glenmark, Lal path lab, सूची बहुत लंबी है, तो health care stocks out perform कर रहे थे। ऑटोज में Bharat forge pre result buying लग गई, इसमें आज पौने पांच परसेंट चढ़ गया। Eicher motor, Hero MotoCorp, Sona Comstar, M N M जैसे स्टॉक्स में भी तेजी थी। और ऑयल एंड गैस स्पेस में जो चढ़े हैं उसमें एजिस केमिकल लगभग साढ़े तीन परसेंट ऊपर, पेट्रोनेट साढ़े तीन परसेंट ऊपर, IOC, GSPL, oil India, ONGC और एचपीसीएल जैसे जो स्टॉक्स हैं ये आज आउटशाइन करते हुए नजर आए। प्राइमरी मार्केट में एक्टिविटी बहुत तेज है। सेलो वर्ल्ड का आईपीओ खुला, उम्मीद भी थी जिस तरीके से सब्सक्रिप्शन फिगर्स थे कि जबरदस्त आज के सत्र में लिस्टिंग होगी और वैसे ही हुआ। छह सौ अड़तालीस रुपए का इशू प्राइस था, आठ सौ उनतीस रुपए पे खुल गया, यानी कि अट्ठाईस परसेंट प्रीमियम के साथ। सेवन नाइंटी टू के लेवल की क्लोजिंग आई है। बाईस परसेंट लिस्टिंग डे वाले दिन निवेशकों की हो गई चांदी और बाईस परसेंट का रिटर्न तो क्लोजिंग बेसिस पे डिलीवर कर गया। ईसाफ स्मॉल फाइनेंस बैंक का आईपीओ कल तक खुला रहेगा और सत्तावन से साठ रुपए प्रति शेयर का प्राइस बैंड रखा गया है। 8.66 टाइम्स अभी तक सब्सक्राइब हो चुका है। 463 करोड़ रुपीस का इशू साइज है, 390.7 करोड़ रुपए का फ्रेश इशू और 72.3 करोड़ रुपए का ओएफएस है। प्रोटियन ई गॉव टेक्नोलॉजीज का आईपीओ आज से खुला है, 8 नवंबर तक खुला रहेगा। 752 से 792 रुपीस प्रति शेयर का प्राइस बैंड रखा गया है। पहले दिन 1.05 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है। कुल इशू कुल इशू जो साइज है वो है 490 करोड़ रुपीस का पूरा का पूरा ओएफएस है। अब आगे क्या होगा? देखिए, दिवाली से पहले हम बार बार यही कह रहे थे कि बुल्स पकड़ मजबूत करने की कोशिश करेंगे, निचले स्तर से खरीदारी बढ़ सकती है और हैट्रिक तो लगा दी मार्केट ने, तीन ट्रेडिंग सेशंस पे वन वे ट्रैक पे चले हैं। अब हर बार एक इंपॉर्टेंट लेवल टूटता चला जा रहा है, यानी मंदी करने वाले ट्रैप होते चले जा रहे हैं। आज निफ्टी पे ही मिसाल के तौर पे 100 दिनों की औसत टूटी और साथ ही 20 दिनों की औसत भी टूट गई, तो अब अगले कंजेशन जोन तक पहुंचेंगे। इसके अलावा अगर निफ्टी बैंक पे आप देखोगे तो 200 दिनों की औसत और 20 दिनों की औसत टूट चुकी है, यानी लोअर लेवल पे खरीदारी लगी हुई है बैंकिंग स्टॉक्स में भी और खासतौर से बड़े बैंक्स में जो सुस्त पड़े हुए थे वही अब चुस्त हो गए हैं। निफ्टी ने आज इंपॉर्टेंट क्या है कि 19,233 के लेवल को निकाल दिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल था, एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था। बैंक निफ्टी ने 43,356 के लेवल को निकाल दिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल था, रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था। तो टेक्निकल टर्म्स पे जो रेजिस्टेंस टूटी वही बन जाएगा सपोर्ट। इन लेवल्स के नजदीक आएंगे तो फिर से खरीदारी बनती हुई नजर आएगी। अब ये दोनों ही लेवल सपोर्ट की तरह काम कर सकते हैं। फिलहाल होता यह है कि गैप के साथ ओपन हो जाते हैं, उसके बाद एक दायरे में फंस जाते हैं और ऐसी मार्केट ही रहने वाली है। लेकिन दिवाली तक अभी भी बुल्स अपना जलवा दिखा सकते हैं और हो सकता है मार्केट में यहाँ पर तेजी बन जाए, बस एफआईएस का मूड थोड़ा और सुधर जाए। फिलहाल अंतर्राष्ट्रीय बाजारों को बहुत ही क्लोजली ट्रैक करेंगे और पांच राज्यों में चुनाव ये अगला बड़ा ट्रिगर है मार्केट के लिए, लेकिन ये बाय ऑन डिप्स की मार्केट बनेगी। अभी बुल सरेंडर करने को तैयार नहीं है और जिस तरीके से हम चल रहे हैं लगातार तीन ट्रेडिंग सेशंस, हमने पिछले दिन के लोज को या फिर पिछले दिन के क्लोजिंग प्राइसेस को वॉयलेट नहीं किया। अगर ऐसे ही ट्रेंड बनता रहा तो मार्केट यहाँ से और बेहतर लेवल्स दिखा सकता है।